वह कौन सा वचन था जिसके कारण सीता माता को रावण के अत्याचार सहने पड़े थे? आइए जानते हैं। जब सीता जी का विवाह प्रभु श्री राम से हुआ था तो उन्होंने पहली रसोई में सभी के लिए खीर बनाई थी। तत्पश्चात सभी खाना खाने के लिए बैठे। जब सीता जी खीर परोस रही थी, उसी समय एक तेज हवा का झोंका आया और राजा दशरथ की खीर में एक घास का तिनका आकर गिर गया। लेकिन जैसे ही सीता जी ने तिनके को दूर से घूरा, सीता जी की दृष्टि पड़ते ही वह तिनका जलकर राख हो गया। राजा दशरथ यह सब देखते ही समझ गए कि सीता कोई साधारण स्त्री नहीं है, बल्कि सीता तो जगत जननी है। राजा दशरथ ने सीता जी से वचन मांगा कि जिस दृष्टि से उन्होंने तिनके को देखा है, उस दृष्टि से कभी भी किसी और को नहीं देखेंगी। जब रावण ने सीता जी का हरण किया था तो वह स्वयं ही रावण को भस्म कर सकती थी, लेकिन वह राजा दशरथ को दिए हुए अपने इस वचन से बंधी हुई थी। राजा दशरथ को दिया हुआ यही एक वचन था जिसके कारण माता सीता रावण के अत्याचार सहे जा रही थी। उस समय वचन की बहुत अधिक अहमियत हुआ करती थी। अपने एक वचन के कारण ही राम जी ने चौदह वर्ष का वनवास झेला और सीता जी रावण के अत्याचार सह रही थी। थैंक यू एवरीवन. जय श्री राम। उम्मीद है यह जानकारी आप सभी को ज़रूर पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी दबाएं।